दोस्तों, अगर आप एक ट्रेडर हैं तो आपने DISCIPLINE वर्ड ज़रूर सुना होगा। आखिर क्यों TRADING में DISCIPLINE ज़रूरी होता है? तो आइए सबसे पहले जानते हैं DISCIPLINE के ना होने के कारण एक ट्रेडर को किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अगर आप एक DISCIPLINE trader नहीं हो तो आपके लॉसेज आपके प्रॉफिट से ज़्यादा बड़े होते हैं। आप ओवर TRADING करते हो, आप अपने सेटअप को प्रॉपरली फॉलो नहीं कर पाते, आप हेवी क्वांटिटीज़ में ट्रेड लेते हो, आप रिवेंज TRADING करते हो। इतना ही नहीं, आपको ट्रेड लेने से पहले डर लगता है, आप अपना अकाउंट रेगुलर इंटरवल पे ब्लो कर देते हो और इन सब के कारण आप डेप्ट, डिप्रेशन, एंजाइटी के लूप में फंस जाते हो और इनसे निकलने में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है। आप अगर एक ट्रेडर हो तो आपने ये भी ज़रूर सुना होगा कि स्टॉक मार्केट में 95% लोग पैसे गंवाते हैं और सिर्फ 5% ही पैसे बना पाते हैं। तो दोस्तों, ये DISCIPLINE ही है जो उन 5% को विनर और 95% को लूज़र बना देती है। So as a trader DISCIPLINE आपकी सबसे बिगेस्ट एंड स्ट्रॉन्गेस्ट टूल होनी चाहिए, तभी आप मार्केट में सर्वाइव कर पाओगे, तभी आप प्रॉफिट के बारे में सोच सकते हो। बट अब आपके माइंड में सवाल आता हो, किस तरह से आप DISCIPLINE को अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करेंगे। तो सबसे पहले आपको अपनी सारी मिस्टेक्स और बैड हैबिट्स जो आप TRADING में करते हो उसे नोट डाउन कर लेना है और उसके साथ साथ उसके सॉल्यूशन भी लिख लेने हैं और इस नोट को आपने, अ, TRADING करते टाइम आपके साथ रखना है, क्योंकि आपको बार-बार ये नोट्स रिमाइंड कराएंगे कि आप ये मिस्टेक्स करते हो बट आपको इन मिस्टेक्स को अवॉइड करना है। और इस तरह से आपने इन चीज़ों की प्रैक्टिस करते रहनी है जिससे कि ये आपकी हैबिट्स में कन्वर्ट हो जाए। And that's it. Video अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।